Welcome to OnlyIAS। स्वागत है आप सभी लोगों का current affairs revision for prelims 2021 में। Science and Tech के Current Affairs के रिवीजन का ये हमारा चौथा लेक्चर है। आज के इस सेशन में हम December महीने के Science and Tech के Current Affairs को रिवाइज करेंगे। इस पूरे सेशन की जो पीडीएफ है वो आपको OnlyIAS की वेबसाइट पर अवेलेबल मिलेगी। उसके लिए आपको वेबसाइट के डाउनलोड सेक्शन में जाना होगा। किसी भी अदर पीडीएफ को अवेल करने के लिए आपको OnlyIAS के टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना होता है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। इस सेशन का first important article Shigella infection के बारे में है। अभी हाल ही में नॉर्थ केरला को हाई अलर्ट पे रखा गया क्योंकि इस इन्फेक्शन की वजह से 11 साल के एक बच्चे की मौत हो गई। 20 और लोग सस्पेक्टेड हैं इस Shigella Infection के बैक्टीरियल प्रभाव को लेकर जो रिपोर्ट किया गया है। यह है क्या? शिगेलोसिस। ये एक इन्फेक्शियस डिसीज है। शिगेला नाम के ग्रुप ऑफ बैक्टीरियाज हैं जो इसको फैलाते हैं। जब ये फैल जाता है तो सिम्टम्स के तौर पे डायरिया, फीवर, स्टमक में जो एक ऐंठन होती है वो हमें फील होने लगती है। इन्फेक्शन से एक्सपोज होने के एक से दो दिन के बाद ये सारे सिम्टम्स हमें दिखने लग जाते हैं। ट्रांसमिशन जो है इस बैक्टीरिया का वो कंटेमिनेटेड फूड, वाटर या इन्फेक्शन की किसी और, मतलब ये जो फूड और वाटर है वो मेनली सोर्स ऑफ इन्फेक्शन होता है। जो बैक्टीरिया है वो किसी सरफेस से भी फैल सकता है। जैसे अगर कोई इन्फेक्टेड व्यक्ति है, उसने कोई सरफेस छू दिया है तो वहां पर वो बैक्टीरियाज अपनी प्रेजेंस मेंटेन कर लेते हैं। उसके बाद अगर वो कोई और इंडिविजुअल उस एरिया के कांटेक्ट में आता है तो ऐसा हो सकता है कि उसके बाद जब वो अपने मुंह को छुए तो ये बैक्टीरिया उसे इन्फेक्ट कर दे। जनरली इसका ट्रीटमेंट एंटीबायोटिक्स के माध्यम से किया जाता है जो इस इलनेस के ड्यूरेशन को थोड़ा कम कर देते हैं। वैसे तो देखिए जो 10 साल तक के बच्चे हैं वो ज़्यादा एक्सपोज्ड होते हैं, ये इन्फेक्शन उनके लिए ज़्यादा खतरनाक है, लेकिन ऐसा नहीं कि किसी और को होगा नहीं, हो तो ये किसी को भी सकता है। प्रिकॉशंस के तौर पे कंटिन्यूअस हाथ धोते रहना है रनिंग वाटर से। अब ये तो देखिए कोविड की सिचुएशन चल रही है तो रेगुलरली भी हमें करना ही है। हमारा अगला आर्टिकल Intentional genomic alteration के बारे में है। US Food and Drug Administration ने एक जीनोम एडिटिंग के बाद डेवलप हुए एनिमल को एज अ फूड अप्रूव कर दिया है। ऐसा पहली बार किया गया है कि Intentional genomic alteration से तैयार किए गए किसी एनिमल को फूड के लिए अप्रूव किया गया हो। यह अप्रूवल डोमेस्टिक पिग को दिया गया है जिसे GalSafe pigs कहा जाता है। देखिए जेनोमिक अल्टरेशन में स्पेसिफिक चेंज कर दिए जाते हैं किसी भी ऑर्गेनिज्म के जीनोम में।
इसे जीनोम एडिटिंग या जेनेटिक इंजीनियरिंग भी कहा जाता है। अब इसमें होता यह है कि जो डीएनए सीक्वेंस होता है किसी भी एनिमल का, उसमें या तो जो डीएनए है उसे इंसर्ट कर दिया जाएगा या डिलीट कर दिया जाएगा, मॉडिफाई कर दिया जाएगा, रिप्लेस कर दिया जाएगा। इससे कई तरीके के बदलाव हो सकते हैं। उस एनिमल की ग्रोथ तेज हो सकती है, वो सर्टेन डिसीजेस के लिए रेजिस्टेंस क्रिएट कर सकता है। ऐसा समटाइम्स रिसर्च पर्पज से, कई बार कंजम्पशन के लिए और कई बार एनिमल को किसी पर्टिकुलर डिसीज से बचाने के लिए किया जाता है। इसमें उसके फिजिकल ट्रेट्स में भी कुछ बदलाव हो सकते हैं, लाइक उसका आई कलर, उसका डिसीज को बेयर करने की कैपेसिटी, इन सब में बदलाव हो जाता है। अगला आर्टिकल है वो Mock egg के बारे में है। क्या आप कभी किसी ऐसी डिबेट में रहे हैं जहां पर इस बात पर चर्चा चल रही हो कि जो एग है वो वेजिटेरियन है कि नॉन वेजिटेरियन है? मैं एक बार ऐसी डिबेट में था जहां पर कुछ लोग आपस में डिस्कशन कर रहे थे कि अंडा वेजिटेरियन है कि नॉन वेजिटेरियन है। Although I was not participating, मैं, मैं पार्टिसिपेट नहीं कर रहा था, लेकिन मेरे साथियों ने काफी जोर देकर कहा कि नहीं, आप भी कुछ कहिए कि जो अंडा है वो शाकाहारी है कि मांसाहारी है। मैंने कहा कि अंडा फलाहारी है, आप उसे व्रत में खा सकते हैं। Obviously that was a kind of ironical statement, but everyone smiled and that debate ended there on this simple statement. एक स्टेटमेंट पे वो डिबेट वहां पे खत्म हो गई एक स्माइल के साथ। लेकिन अभी जो अंडा है वो शाकाहारी हो सकता है। कैसे हो सकता है? यही न्यूज आई है। आईआईटी दिल्ली ने एक इनोवेशन कॉन्टेस्ट जीता है। इनोवेट फॉर एसडीजी इस कॉन्टेस्ट का नाम था। इसे ऑर्गेनाइज किया गया था यूनाइटेड नेशंस डेवलपमेंट प्रोग्राम के एक्सेलरेटर लैब इंडिया के द्वारा, जिसमें कहा गया था इन्होंने एक प्लांट बेस्ड Mock egg बनाया। Mock egg मतलब जो एग तो नहीं है लेकिन एग जैसा है। जैसे आप मॉक टेस्ट देते हैं ना, यूपीएससी के लिए मॉक टेस्ट देते हैं, तो वो यूपीएससी का एग्जाम तो नहीं होता बट वैसा ही होता है। वैसे ही Mock egg, वो एग तो नहीं है लेकिन एग जैसा ही है। देखिए, इसे बनाने के लिए सिंपली प्लांट प्रोटीन का इस्तेमाल किया गया है। जो क्रॉप्स होती हैं उनमें से प्रोटीन डिराइव करके इस एग को बना दिया जाएगा। ये ना केवल एग जैसा दिखेगा, एग जैसा इसका टेस्ट होगा, बल्कि जो इसकी न्यूट्रिशनल कैपेबिलिटीज हैं वो भी एग जितनी ही होंगी जितनी पोल्ट्री एग की होती है। तो इससे काफी ज्यादा फायदा होने वाला है। जो हेल्थ कॉन्शियस लोग हैं और वेजिटेरियन हैं, वो एग कंज्यूम नहीं करते हैं, तो उनके लिए काफी फायदा हो जाएगा, बिकॉज इस एग को खाकर वो वेजिटेरियन भी रहेंगे और जो एग की न्यूट्रिशनल वैल्यूज हैं वो भी उनको मिल जाएंगी। अब यहाँ पर जो माल न्यूट्रिशन और क्लीन प्रोटीन की प्रॉब्लम है इंडिया में, उसे एड्रेस करने में मदद मिलेगी और जो हमारा S D G two and three है उसके लिए भी बेनिफिशियल साबित होगा, जिसमें जीरो हंगर और गुड हेल्थ एंड वेलबींग का टारगेट रखा गया है। जो हमारा अगला आर्टिकल है वो DigiBoxx के बारे में है। अभी जो नीति आयोग के सीईओ हैं अमिताभ कांत जी, उन्होंने DigiBoxx को लॉन्च किया, जो इंडिया का अपना खुद का क्लाउड स्टोरेज सर्विस प्रोवाइडर होगा। ये इंडिया की एक स्टार्टअप ने बनाया है। इसे लॉन्च किया गया नीति आयोग के सीईओ के द्वारा। देखिए, ये made in India digital asset management and file sharing service cloud storage platform है।
इतनी लंबी चौड़ी लाइन अगर मैं ना भी बोलूं तो मैं सामान्य भाषा में बता सकता हूं कि हम सभी लोगों ने गूगल ड्राइव का इस्तेमाल किया है, जहां पर अपना डेटा स्टोर कर सकते हैं और वहां से लिंक लेकर, शेयरेबल लिंक लेकर उस डेटा को शेयर भी कर सकते हैं। तो जो सर्विस गूगल ड्राइव हमें प्रोवाइड करवाता है, सेम सर्विस DigiBoxx हमें प्रोवाइड करवाएगा। अब जो गूगल ड्राइव है डेफिनेटली वो इंडियन कंपनी नहीं है, लेकिन DigiBoxx को एक इंडियन स्टार्टअप ने स्टार्ट किया है। अब यहाँ पर जो डेटा हम रखेंगे वो इंडिया में ही लोकलाइज्ड वे में स्टोर किया जाएगा। Make in India store in India initiative के तहत डिजिटल एसेट जो मैनेजमेंट है वो इंडिया में ही इसके तहत किया जा रहा है। अब देखिए ये कंपेरेटिवली सस्ता भी है। जैसे अगर आप गूगल ड्राइव पे जाते हैं तो वहां पर आपको फ्री स्टोरेज जो मिलता है वो फिफ्टीन जी बी का मिलता है। उसके बाद अगर आपको एडिशनल सौ जी बी तक का स्पेस चाहिए तो आपको एक सौ तीस रुपये पर मंथ पे करने होते हैं। यहाँ पर आपको फिफ्टी जी बी का स्पेस फ्री मिल रहा है और एडिशनल हंड्रेड जी बी अगर आपको चाहिए तो उसके लिए आपको पर मंथ केवल तीस रुपये ही पे करने होंगे। अभी केवल एंड्रॉइड यूजर्स के लिए अवेलेबल है, बट बहुत जल्दी आईओएस यूजर्स के लिए भी अवेलेबल हो जाएगा। कंपनी का ये कहना है कि कनेक्शंस पूरी तरीके से इनक्रिप्टेड है, डेटा इनक्रिप्टेड फॉर्म में ही जाएगा, कंट्री में ही स्टोर होगा और पूरी तरीके से सिक्योर रहेगा। अगला आर्टिकल Leprosy के बारे में है, जिसे आप कुष्ठ रोग और आम बोलचाल की भाषा में कोढ़ भी कहते हैं। हिमाचल प्रदेश अभी door to door door surveillance campaign चला रहा है ताकि वो ऐसी पॉपुलेशन को आइडेंटिफाई कर सके जिनमें Leprosy के सिम्टम्स देखे जा रहे हैं। वैसे 2005 में ही इंडिया को Leprosy फ्री कर दिया गया है। ये क्रॉनिक क्यूरेबल इन्फेक्शियस डिसीज है जो एक बैक्टीरियम माइकोबैक्टीरियम लेप्री के माध्यम से होता है। इससे स्किन प्रभावित होती है, पेरिफेरल नर्व्स, ऐसी नर्व्स जो हमारी स्किन, मसल्स और स्पाइनल कॉर्ड को जोड़ते हुए ब्रेन तक जोड़ती हैं, जो अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट है और आईज हैं वो भी इससे प्रभावित होती हैं। सिम्टम्स में देखिए स्किन का कलर लाइट हो जाता है, कई बार skin patches, red skin patches देखने को मिलते हैं, सेंसेशन खत्म होने लगती है, नमनेस ऐसा लगेगा कि वो बॉडी पार्ट सुन्न हो गया है, कुछ फील नहीं होगा, हाथ और पैर में वीकनेस भी फील होती है। देखिए एग्जैक्ट मैकेनिज्म तो नहीं पता कि फैलता कैसे है, लेकिन हाँ ड्रॉपलेट्स जो नोज या माउथ से निकलते हैं वो अगर किसी व्यक्ति में प्रवेश कर जाते हैं तो इसका खतरा बना रहता है। वैसे ये ट्रीटेबल है, मल्टी ड्रग थेरेपी दी जाती है छह से बारह महीने की और व्यक्ति को सही किया जा सकता है। Leprosy फ्री हो चुका है इंडिया 2005 के बाद से ही। अगला आर्टिकल Naegleria fowleri के बारे में है। Naegleria fowleri ये एक अमीबा है जो कि ब्रेन कंज्यूम करने वाली बीमारी कॉज कर रहा है। पहले ये यूएसए के सदर्न रीजन में ज़्यादा प्रभावी था, लेकिन धीमे धीमे नॉर्थ के एरियाज में भी प्रभावी होता जा रहा है। Naegleria fowleri है क्या? ये एक अमीबा है। अमीबा यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म होता है जो कि इस आकृति में होता है और अपने शेप को चेंज कर सकता है। ये एक रेयर और डिवास्टेटिंग इन्फेक्शन कॉज करता है जो ब्रेन में होता है। इस इन्फेक्शन को पैम कहा जा रहा है, पीएम, प्राइमरी एमेबिक मेनिंगोएन्सेफेलाइटिस।
ये कॉमनली तब होता है, ये अमीबा वार्म और फ्रेश वाटर और सॉइल में पाया जाता है। इंसानों तक ऐसे पहुंचता है अगर कोई व्यक्ति पानी में नहा रहा है, नाक में पानी एंटर कर गया, जिसके बाद ये अमीबा बॉडी में एंटर कर जाता है, फिर ट्रेवल करके ब्रेन में पहुंच जाता है, जिसके बाद पैम ये बीमारी हो जाती है, पीएम। लेटर ऑन ये ब्रेन सेल्स को खाना शुरू कर देता है, जिसके बाद फर्टिलिटी रेट इसमें बहुत ज़्यादा है, बचने के चांसेस बहुत कम होते हैं। हालांकि इसके केसेस बहुत कम हैं, यूएसए में भी स्पॉट किया गया है, इसलिए कॉज ऑफ कंसर्न बताया जा रहा है। हमारा अगला आर्टिकल है वो एंटी मैटर के बारे में है। देखिए जो भी अभी देखिए कॉन्टेक्स्ट तो ये है कि एंटी मैटर के ऊपर एक आर्टिकल आया था डाउन टू अर्थ में, उसमें यह था कि यूनिवर्स में मैटर के कंपैरिजन में एंटी मैटर कम क्यों है, इस बात को लेकर सवाल उठाए जा रहे थे। हर चीज का एक ऑपोजिट होता है यूनिवर्स में, हर जगह पर। तो अगर इलेक्ट्रॉन है जिसमें माइनस चार्ज है तो इसका भी कुछ ऑपोजिट होगा, तो जो ऑपोजिट होता है उसे एंटी मैटर बोलते हैं। देखिए पूरी दुनिया मैटर से मिलकर बनी है, मैटर जो होते हैं वो अटॉम से बने होते हैं। अटॉम में जो बेसिक पार्टिकल्स होते हैं, जो बेसिक यूनिट होती है, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन या जो भी यूनिवर्स में है, उसका एक एंटी मैटर भी होता है। तो अगर इलेक्ट्रॉन पर माइनस है तो इसका जो एंटी मैटर होगा उसमें प्लस चार्ज होगा, उसे साइंटिस्ट पॉजिट्रॉन बोलते हैं। फोटॉन पे अगर प्लस चार्ज है तो जो उसका एंटी मैटर होगा उसमें माइनस चार्ज होगा। जो प्रॉपर्टीज होती हैं मैटर की और एंटी मैटर की, वो बाकी सब सेम होती है, सिर्फ उनके जो इलेक्ट्रॉनिक चार्जेस होते हैं उसमें डिफरेंस होगा। अगर वो एंटी मैटर है तो जो मैटर में है उसका ऑपोजिट है, मैटर में अगर माइनस है तो एंटी मैटर में पॉजिटिव होगा, प्लस होगा। अगर मैटर में प्लस है तो एंटी मैटर में माइनस होगा। इतना ही अंतर होता है, बाकी सारी प्रॉपर्टीज सेम होती है। लेकिन इसका होता यह है कि अगर ये दोनों आपस में कोलाइड करेंगे तो ब्लास्ट कर जाएंगे, आपस में एक दूसरे को डिस्ट्रॉय कर देंगे और एनर्जी जनरेट करेंगे। ऐसा एक नेचुरल प्रोसेस है। अब यहां पर एक रिसर्च चलती है लार्ज हैड्रॉन कोलाइडर में, एलएचसी में। ये जो एक्सपेरिमेंट है ये सर्न कर रहा है, इसका फुल फॉर्म है European Council for Nuclear Research. इसमें उन्होंने फोटॉन्स को आपस में टकराया, जिसके बाद वो सेम सिचुएशन क्रिएट हुई जो कि तब क्रिएट हुई होगी जब बिग बैंग हुआ होगा, जिससे इस पूरे यूनिवर्स का निर्माण हुआ है। तो उन्होंने देखा कि इक्वल नंबर में या इक्वल क्वांटिटी में मैटर और एंटी मैटर जनरेट हुआ। तो इससे यह रिजल्ट निकल के आया कि जब यूनिवर्स बना होगा तो उस टाइम पर भी इक्वल क्वांटिटी में मैटर और एंटी मैटर बना होगा। तो मैटर तो हमें दिखता है लेकिन एंटी मैटर हमें नहीं दिखता है। तो अब ये कॉज ऑफ कंसर्न बना कि अगर इस रिसर्च में ये पता चलता है कि मैटर और एंटी मैटर इक्वल क्वांटिटी में बने थे तो हमें एंटी मैटर मिलता क्यों नहीं है। तो इसका रिजल्ट ये निकला कि जब ये बिग बैंग हुआ होगा यूनिवर्स में तो बहुत ही हॉट और डेंस स्टेट क्रिएट हो गया था। उस स्टेट ने फैसिलिटेट किया कि जो मैटर है वो ज्यादा बन जाए कंपैरिजन टू एंटी मैटर। तो रिजल्ट ये निकाला गया, हाइपोथेसिस है कुल मिला के, कि मैटर ज्यादा बन गया और एंटी मैटर कम बना।
ये सपोज करिए कि ये मैटर है पूरा और एंटी मैटर है वो थोड़ा कम ही बना। अब जब ये आपस में कोलाइड करेंगे तो इक्वल क्वांटिटी में डिस्ट्रॉय हो जाएंगे, मतलब जितना एंटी मैटर है उतना वो मैटर को डिस्ट्रॉय कर देगा। तो एंटी मैटर और मैटर आपस में कोलाइड करके डिस्ट्रॉय भी हुए जब बिग बैंग हुआ, लेकिन चूंकि जो मैटर था वो ज्यादा था, सरप्लस था, तो जो सरप्लस है वही आज हमें यूनिवर्स के फॉर्म में दिखता है। उसी से जो स्टार्स हैं, प्लैनेट्स हैं, एस्ट्रॉइड्स हैं, सब बने हुए हैं। तो ये रिजल्ट अभी निकाला गया है कि वो ये जो प्रक्रिया होती है जिसमें एंटी मैटर और मैटर आपस में कोलाइड करके एक दूसरे को डिस्ट्रॉय कर देते हैं इक्वल क्वांटिटी में, उसे ही एनिहिलेशन कहा जाता है। तो वो आपस में कोलाइड करके एनिहिलेशन में डिस्ट्रॉय हो गए, जो सरप्लस है वो बचा हुआ है, इसीलिए हमें एंटी मैटर आसानी से नहीं मिलता, केवल मैटर दिखता है। तो एक प्रकार की हाइपोथेसिस अब ये न्यूज में आया था तो मैंने आपको बता दिया। अगला आर्टिकल न्यूमोसिल के बारे में है, जहां पूरी दुनिया होड़ में लगी हुई है कि कैसे कोविड नाइनटीन के लिए एक बेहतरीन और कारगर वैक्सीन बनाई जा सके। उसी दौरान इंडिया का जो Serum Institute of India Private Limited है, उन्होंने यहां पर न्यूमोकोकल कंजुगेट वैक्सीन तैयार कर ली है, जो कि न्यूमोनिया में काम आएगी। इसे नाम दिया गया है न्यूमोसिल। यहां पर हम सीधे सीधे न्यूमोनिया ना कह के न्यूमोकोकल कंजुगेट वैक्सीन इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि ये न्यूमोनिया के या उस बैक्टीरिया से कॉज होने वाले थर्टीन टाइप के अदर जो इन्फेक्शंस हैं या जो बीमारियां हैं उनसे बचाएगा। तो ये कॉमन वैक्सीन की तरह वर्क करेगा, जो कि न्यूमोनिया के तेरह और वेरिएंट्स को काउंटर करने में कैपेबल होगा। यहां पर सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया ने कोलैबोरेट किया मिलिंदा एंड गेट्स फाउंडेशन के साथ, Bill and Melinda Gates Foundation के साथ इस वैक्सीन को बनाने के लिए। इसका जो टारगेट होगा वो न्यूमोकोकल बैक्टीरियम होगा, जो कि न्यूमोनिया और उसके कई और वेरिएंट्स को कॉज करता है, कुछ और बीमारियां भी कॉज करता है लाइक मेनिंगिटिस और सेप्सिस। सेप्सिस जब घाव बहुत ज्यादा खराब हो जाता है तो उसमें ये वैक्सीन कारगर साबित होगी। अब इस वैक्सीन को इंडिया ने बनाया है, इसमें कोई खास बात हो या ना हो, लेकिन ये सस्ती होगी, ये तो तय है। बिल्कुल ये दुनिया की सबसे सस्ती वैक्सीन होगी जो कि इस प्रकार की बीमारियों में कारगर साबित होगी अफोर्डेबल प्राइस पर। अगर गवर्नमेंट इसका इस्तेमाल करती है तो ये उनके लिए महज तीन डॉलर में अवेलेबल होगा, अप्रॉक्सीमेटली टू सेवेंटी रुपीज। अगर प्राइवेट सेक्टर इसका इस्तेमाल करता है तो टेन डॉलर में अप्रॉक्स इसका इस्तेमाल किया जा सकेगा। इसके साथ ही साथ जो एस आई आई है, जिसकी अभी हम बात कर रहे थे, that is Serum Institute of India Private Limited, ये थर्ड लार्जेस्ट सप्लायर बन जाएगा इस पीसीवी के लिए, यानी कि न्यूमोकोकल कंजुगेट वैक्सीन के लिए। एडवांस मार्केट को ये कवर करेंगे और बहुत बड़ी मात्रा में सप्लाई करेंगे। जो न्यूमोकोकल डिसीज है ये पांच साल से कम उम्र के बच्चों में मौत का एक बहुत बड़ा कारण है। यही कारण है कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने दो हज़ार अठारह में यह रिकमेंड किया कि जो पीसीवी है इसे जो रूटीन चाइल्डहुड इम्यूनाइजेशन प्रोग्राम चलाया जाता है सभी कंट्रीज में, जहां पर उन्हें कई तरीके की वैक्सीन दी जाती है, उसमें इंक्लूड कर लिया जाए। अगला आर्टिकल इंडिया के फर्स्ट एवर ड्राइवरलेस ट्रेन के बारे में है। दिल्ली मेट्रो का जो मेजेंटा लाइन है, लाइन एट, थर्टी एट किलोमीटर का ये स्ट्रेच में फैला हुआ है, उसमें अभी ड्राइवरलेस मेट्रो को चलाया जाएगा। वैसे तो दिल्ली मेट्रो का थ्री नाइंटी किलोमीटर का पूरा नेटवर्क है, हर जगह तो नहीं चलेगी, लेकिन इस थर्टी एट किलोमीटर के स्पैन में ड्राइवरलेस मेट्रो को रन करवाया जाएगा।
इसे इनॉग्रेट किया गया। दिल्ली मेट्रो रेल कॉरपोरेशन ने अभी इसके इनॉग्रेशन के बाद अब ये एक ऐसी लीग में एंटर कर गया है दुनिया के 7% ऐसे मेट्रो नेटवर्क में जो बिना ड्राइवर्स के ऑपरेट किए जा सकते हैं। काफ़ी फायदे होंगे, ऑपरेशनल फ्लेक्सिबिलिटी आएगी, इफिशियंसी भी आएगी, इंस्पेक्शन टेस्टिंग में लेट नहीं होगा, आसानी से किया जा सकेगा, काफ़ी ज़्यादा रिलायबिलिटी रहेगी, कम ह्यूमन इंटरवेंशन होगा, सर्विस की क्वालिटी को बेहतर कर सकते हैं, ट्रेन ऑपरेटर्स की एनर्जी को सेव किया जा सकता है। ड्राइवरलेस का मतलब ये बिल्कुल नहीं होगा कि ड्राइवर होगा ही नहीं, ड्राइवर होगा लेकिन उसका काम बहुत कम होगा। वैसे भी कुछ काम अभी भी टेक्नोलॉजिकली ही किए जाते हैं जब ड्राइवर होता है ऐसी जगहों पर जहां पर ड्राइवर इन मेट्रोज को चलाते हैं। अब उनका काम बिल्कुल कम से कम होगा, वो ज़्यादा इंटरवीन नहीं करेंगे, लेकिन वहां पर सुपरविजन के लिए वो रहेंगे कम से कम इनिशियल पीरियड में। बाद में हो सकता है कि टेक्नोलॉजी और एक्सपेंड हो और उन्हें बिल्कुल हटा दिया जाए, उनकी आवश्यकता ही ना पड़े। हमारा अगला आर्टिकल ताऊ बूट्स के बारे में है। इंटरनेशनल साइंटिस्ट की एक टीम ने अभी first possible radio signal detect किया है। संभावना ये जताई जा रही है कि ये एक ऐसे सोलर सिस्टम से आ रहा है जिसका नाम ताऊ बूट्स है। इसकी दूरी अर्थ से 51 लाइट ईयर्स अवे है, काफी दूर है। इसमें संभवतः एक जुपिटर पाया जाता है, हॉट जुपिटर, जो कि गैसियस जाइंट है, गैस से बना हुआ एक ग्रह है जो कि इसके सन से काफी नजदीक में है। ये जो स्टार सिस्टम है जिसे हम ताऊ बूट्स कह रहे हैं, जहां से ये रेडियो सिग्नल्स मिले हैं, अंदाजा ये लगाया जा रहा है कि हो सकता है वहां पर एलियंस हो जो ये सिग्नल्स हमारे लिए भेज रहे हों। ये बाइनरी स्टार सिस्टम है जिसमें जो दूसरा स्टार है वो रेड ड्वार्फ है। बाइनरी स्टार सिस्टम एक ऐसा स्टार सिस्टम होता है जिसमें दो तारे एक दूसरे के चारों ओर ऐसे घूमते रहते हैं। तो इस तरीके का ये स्टार सिस्टम है, binary star system. Low frequency array जो लोफार है, ये रेडियो टेलीस्कोप है, नीदरलैंड्स में है। वहां के रिसर्चर्स ने इस एमिशन बर्स्ट को डिटेक्ट किया ताऊ बोट से। इससे एक नई विंडो ओपन हो जाती है इस एक्सोप्लैनेट के बारे में कि क्या वहां पर एलियन लाइफ हो सकती है। ये कहीं इंडिकेशन तो नहीं, कोई मैसेज तो नहीं जो काफी दूरी से हमारे पास अब आ रहा है। इसके पहले जो इसराइल के स्पेस सिक्योरिटी चीफ हैं उन्होंने भी काफी सरप्राइजिंग स्टेटमेंट देते हुए ये कहा था कि यूनाइटेड स्टेट्स और इसराइल का कॉन्टैक्ट एलियन से है। इस बात को पब्लिक डोमेन में नहीं लाया जाता because अभी हम इसके लिए तैयार नहीं है। अगला आर्टिकल हाइपोथर्मिया के बारे में है, देखते हैं। अभी हाल ही में इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट ने ये बोला कि सर्दी बढ़ने वाली है नॉर्थ इंडिया के पूरे लोकेशन में। तो लोगों से रिक्वेस्ट की गई है जो नॉर्दर्न मोस्ट स्टेट्स हैं वहां पर कि हम खुद को ठंड लगने से बचाएं और अल्कोहल का सेवन कम करें। अगर अल्कोहल का सेवन ज्यादा होता है तो हाइपोथर्मिया का खतरा बढ़ जाता है। हाइपोथर्मिया है क्या? देखिए, हमारी बॉडी एक नॉर्मल टेम्परेचर मेंटेन करने की कोशिश करती है, दैट इज 37 डिग्री सेल्सियस। अगर टेम्परेचर बढ़ रहा है तब भी बॉडी इसे मेंटेन करने की कोशिश करती है वेरियस मीन से। अगर टेम्परेचर कम हो रहा है तब भी वो इसे मेंटेन करते हैं।
तो हाइपोथर्मिया में होता यह है कि जो बॉडी है वो अपना हीट खोने लगती है और बॉडी ठंडी पड़ने लगती है। अगर नॉर्मल बॉडी टेम्परेचर 37 डिग्री सेल्सियस का है, ये टेम्परेचर बॉडी का गिरकर 35 डिग्री सेल्सियस हो जाए तो इसके बाद हम कह सकते हैं कि हाइपोथर्मिया की सिचुएशन आ गई है। जब बॉडी में ठंड लगती है तो वो बाहर के एरिया में कपकपी पैदा करती है ताकि हीट जनरेट हो सके और जो इंटरनल ऑर्गन्स हैं उनमें गर्मी भेजने लगता है ताकि वो अच्छे से काम करते रहें। लेकिन अगर इस कोर का टेम्परेचर गिरने लगे, यानी कि बॉडी के कोर का, तो वहां पर जो हमारे बॉडी ऑर्गन्स हैं उनको काम करने में दिक्कत होगी। जब अल्कोहल का कंजम्पशन बहुत ज्यादा हो जाता है तो भी हाइपोथर्मिया का खतरा बढ़ जाता है। अब देखिए इसमें होता यह है कि जो अल्कोहल होता है वो कोर बॉडी का जो टेम्परेचर है उसको डिक्रीज कर देता है। जैसे जिस बॉडी के जो इंटरनल ऑर्गन्स हैं उनके टेम्परेचर को वो गिरा देता है। सर्दी ऑलरेडी बहुत ज्यादा लग रही है, कोर को टेम्परेचर मेंटेन करने के लिए बॉडी काम करती है, लेकिन अल्कोहल इसमें हिंड्रांस क्रिएट करता है, तो हाइपोथर्मिया का खतरा और भी ज्यादा बढ़ जाता है। हाइपोथर्मिया में देखिए अगर जो टेम्परेचर है वो 33 डिग्री पे आ जाए बॉडी का, तो दिमाग जो है उसकी फंक्शनिंग डिले हो जाती है, ठीक है। और लेटर ऑन अगर ये टेम्परेचर 21 डिग्री सेल्सियस पे आ जाए तो जान का खतरा भी हो जाता है, व्यक्ति की मौत भी हो सकती है। अगला आर्टिकल है मेट्रोलॉजिकल सेंटर एट लेह के बारे में है। एक इन्फॉर्मेशन के तौर पे लीजिए, Union minister for science and tech ने अभी मेट्रोलॉजिकल सेंटर लेह में इनॉग्रेट किया। ये 3500 मीटर की हाइट पर इनॉग्रेट किया गया है। इसके बाद ये इंडिया का सबसे ऊंचाई पर स्थित मेट्रोलॉजिकल सेंटर बन जाएगा, जो हमें बताएगा कई सारी लोकेशंस के जो फोरकास्ट हैं वो हमारे सामने आ जाएंगे, जैसे कि नुब्रा, चांगथांग, पैंगोंग लेक, जास्कर, कारगिल, द्रास, आर्यन वैली, खालसी, इन सभी की जानकारी हमें मिलती रहेगी। वो आर्ट पार्क के बारे में है, AI and robotics technologies park Bengaluru में भी सेटअप किया गया है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के इनोवेशन को प्रमोट करने के लिए। देखिए ये एक प्रकार का नॉट फॉर प्रॉफिट फाउंडेशन है आर्ट पार्क। इसे दो लोगों ने मिलकर स्टैब्लिश किया है। Indian Institute of Sciences Bengaluru में इन्हें सपोर्ट मिला है एआई फाउंड्री का, जो पब्लिक प्राइवेट मॉडल में इसे पूरे डेवलप करने का प्रयास किया जा रहा है। एआई फाउंड्री एक वेंचर है लीपफ्रॉग एआई का, बस इतना जानते रहिए। देखिए ये प्रोग्राम पूरा फंड किया जा रहा है department of science and tech के माध्यम से, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के तहत। उनका एक प्रोग्राम है, उनका एक मिशन है, national mission on interdisciplinary cyber physical system. इसी मिशन के तहत इस पूरे प्रोग्राम को फंडिंग दी जा रही है आर्ट पार्क के इस मैकेनिज्म को। इसका उद्देश्य क्या है? उद्देश्य तो बिल्कुल सिंपल है कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में इनोवेशन को बढ़ावा देना है, रोबोटिक्स में भी कुछ ऐसे सेक्टर्स में डेवलपमेंट्स करने हैं जिससे कि Society को एक पॉजिटिव फीडबैक मिले, पॉजिटिव प्रभाव, हम पॉजिटिव इंपैक्ट देख सकें। Health care, education, infra, agriculture, इन सभी में जो प्रॉब्लम्स आती हैं उसे एआई और रोबोटिक्स के माध्यम से सॉल्व करने का प्रयास किया जा सके, उसके लिए बढ़ावा दिया जाए। हमारा अगला आर्टिकल एस्ट्रॉइड 153-201 के बारे में है।
देखिए, जो एस्ट्रॉइड है इसका एक दूसरा नाम 2000 WO107 भी है, आपको ये नाम टेक्निकली याद नहीं रहेगा। देखिए, ये जो एस्ट्रॉइड है वो भी हाल ही में धरती के नज़दीक से होकर गुजरा है। शंकाएं ये भी जताई जा रही थी कि काफ़ी नज़दीक से होकर गुजरेगा। ये जो एस्ट्रॉइड है ये बुर्ज खलीफा की जो हाइट है लगभग उतना बड़ा रहा। मैसिव एस्ट्रॉइड है, इसे नियर अर्थ एस्ट्रॉइड के तौर पे भी क्लासिफाई किया गया। नियर अर्थ एस्ट्रॉइड कोई भी ऐसा एस्ट्रॉइड होता है जो अर्थ का जो ग्रेविटेशनल फोर्स है उसकी वजह से अर्थ के ऑर्बिट में खिंच के चला आता है, जिसके बाद खतरा ये भी होता है कि ये धरती पर भी आ सकते हैं, but most of the time ये धरती के नज़दीक से गुजर जाते हैं। नासा का जो जेट प्रोपल्शन लेबोरेटरी है उन्होंने इसे पोटेंशियली हजार्डस एस्ट्रॉइड के तौर पर क्लासीफाई किया क्योंकि ये काफ़ी नज़दीक से गुजरा है। जो बुर्ज खलीफा है वो दुनिया की सबसे ऊंची बिल्डिंग है और ये जो एस्ट्रॉइड था, अगर आप कंपैरिजन करें तो जो बुर्ज खलीफा है उसकी हाइट 829.8 मीटर है, जबकि इस एस्ट्रॉइड की जो पूरी ऊंचाई रही अगर आप लंबाई देखें तो 820 मीटर है, मतलब लगभग आसपास। जो हमारा अगला आर्टिकल है वो Australian square kilometre array pathfinder के बारे में है। अब ये है क्या? देखिए, ये एक प्रकार का टेलीस्कोप है, इसे आप अशकप भी बोल सकते हैं। बहुत ही पावरफुल और न्यू टेलीस्कोप अक्षप जो है, कॉन्टेक्स्ट की बात कर रहे हैं हम, तो इसने अभी हाल ही में यूनिवर्स के एक बहुत बड़े हिस्से को मैप किया रिकॉर्ड ब्रेकिंग टाइम में, बहुत ही कम समय में, जहां पर हमें इसके मैप में मिलियंस ऑफ नई गैलेक्सीज और कई सारे ऑब्जेक्ट्स देखने को मिले हैं जो भी हम एक्सपेक्ट करते हैं। जो अस्कप है ये एक टेलीस्कोप है जिसे लगभग एक दशक पहले डिजाइन किया गया था। ये पर्थ से, जो कि कैपिटल सिटी है, वहां से लगभग 800 किलोमीटर नॉर्थ में स्टैब्लिश किया गया है। फरवरी 2019 में ये फुल्ली ऑपरेशनलाइज हो गया, जिसने पायलट बेसिस पे, टेम्परेरी बेसिस पर एक एग्जाम्पल के लिए सर्वे करना शुरू किया स्काई को। और 2021 के बाद हो सकता है कि इसके एम्बिट में कुछ बड़े प्रोजेक्ट्स भी ला दिए जाएं। जो अस्कप का सर्वे है वो यूनिवर्स के स्ट्रक्चर और इवोल्यूशन को मैप करता है, वहां पर जो हाइड्रोजन गैसेस हैं, गैलेक्सीज हैं, उनको ऑब्जर्व करता है। इसकी सबसे खास बात यह है कि ये यूनिवर्स के एक बहुत बड़े हिस्से को कवर करता है और इसीलिए बहुत ही ग्रेट डिटेल के साथ हमें यूनिवर्स के एक बहुत बड़े हिस्से की जानकारी मिल जाती है विद मैप। 80 जितना ये स्काई कवर कर सकता है वेस्टर्न ऑस्ट्रेलिया की उस लोकेशन से, वहां से लगभग 83% जो लोकेशन ऑब्जर्विंग एरिया है इसका, उसे अभी तक लोकेट किया गया है। जो अस्कप कॉन्टिनम सर्वे है, रैपिड अस्कप कॉन्टिनम सर्वे, कॉन्टिनम का मतलब लगातार जो सर्वे किया जा रहा है, इसे आप यूनिवर्स का गूगल मैप बोल सकते हैं। मतलब यूनिवर्स के बारे में हमें जानकारी मिल जाएगी कौन सी चीज कहां पर है, क्योंकि ये यूनिवर्स के एक बहुत बड़े हिस्से को कवर कर लेता है। ठीक है, जो हमारा अगला आर्टिकल है वो C thirty two L H two tank के बारे में है। अब ये टैंक की बात हम क्यों कर रहे हैं? डेफिनेटली ये टैंक इंपॉर्टेंट है because जो एक public sector aerospace manufacturing company है, हैल, हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड, उन्होंने अभी तक का सबसे बड़ा क्रायोजेनिक प्रोपेलेंट टैंक, जिसका नाम रखा गया है C thirty two L H two, इसे इसरो को सौंप दिया है बेंगलुरु में। अब देखिए, अगर हमें बहुत हैवी पेलोड भेजना हो अंतरिक्ष में, इसके लिए हमारे पास जो मिसाइल सिस्टम है that is G S L V Mark three या एम के थ्री। अभी मिसाइल सिस्टम तो बहुत बढ़िया है, स्ट्रांग है, लेकिन अगर हमें इस पर बहुत हैवी पेलोड भेजना है तो हमें ज्यादा ईंधन की आवश्यकता होगी। जो ईंधन अंतरिक्ष में इस्तेमाल किया जाता है उसे क्रायोजेनिक ईंधन कहते हैं, क्रायोजेनिक फ्यूल बोलते हैं। अगर हमें हैवी पेलोड ले जाना है तो हमें ज्यादा क्रायोजेनिक फ्यूल को स्टोर करना होगा ताकि हम भारी चीजें ले जा सकें, भारी पेलोड ले जा सकें। और उस बहुत ज्यादा फ्यूल को स्टोर करने के लिए हमें एक बहुत बड़े ऐसे टैंक की आवश्यकता होगी जो क्रायोजेनिक ईंधन को स्टोर कर सके और उसे प्रोपेल यानी कि उसे जलने की व्यवस्था कर सके। तो इसके लिए हमें एक बड़े से क्रायोजेनिक प्रोपेलेंट टैंक की आवश्यकता थी जो अभी हेल ने सौंप दिया है इसरो को। मतलब ये एक अच्छी बात है, इससे हम अब बड़े पेलोड्स अंतरिक्ष में भेज पाएंगे अपने G S L V Mark three के माध्यम से। ये जो टैंक है ये 5755 केजी प्रोपेलेंट फ्यूल को लोड कर सकता है अपने आप में, मतलब इसकी क्षमता काफी ज्यादा है। सिग्निफिकेंस ये है कि अभी तक हम जो हैवियर कम्युनिकेशन सैटेलाइट थे जो 5 से 6 टन के होते हैं, उनको लॉन्च करने के लिए फ्रेंच गुयाना पे डिपेंडेंट हुआ करते थे, because हम इतना ईंधन स्टोर नहीं कर पाते थे अपने फ्यूल टैंक्स में कि हम मैक थ्री से इतने भारी सैटेलाइट्स भेज सकें। लेकिन इस टैंक के मिल जाने के बाद आप हमारी फॉरेन कंट्री पर डिपेंडेंसी कम हो जाएगी, हम सेल्फ रिलायंस हो जाएंगे और अपने भारी सैटेलाइट्स खुद ही भेज पाएंगे। क्रायोजेनिक फ्यूल्स की बात करते हैं। देखिए, क्रायोजेनिक का मतलब ही होता है लो टेम्परेचर, मतलब कोई ऐसा फ्यूल जो बहुत ही लो टेम्परेचर में रखा गया है ताकि वो लिक्विड स्टेट में बने रहें। चूंकि स्पेस में हम इन फ्यूल्स का इस्तेमाल करते हैं, स्पेस में टेम्परेचर बहुत कम होता है, तो जरूरी होता है कि जो फ्यूल हम भेज रहे हैं वो भी लो टेम्परेचर में हो ताकि उसे नुकसान ना हो और एक ऐसा Environment भी क्रिएट कर सके जो कि कंबशन को, फ्यूल के जलने में मदद कर सके। स्पेसिफिकली लिक्विड हाइड्रोजन और लिक्विड ऑक्सीजन का इस्तेमाल किया जाता है ऐसे फ्यूल्स के तौर पे, क्रायोजेनिक फ्यूल्स के तौर पे। ऑक्सीजन असिस्ट करता है कंबशन को, जलने में ईंधन को मदद करता है। जो क्रायोजेनिक फ्यूल्स होते हैं उसमें लिक्विफाइड गैसेस और लिक्विड हाइड्रोजन का मेनली इस्तेमाल किया जाता है। लिक्विड ऑक्सीजन का इस्तेमाल कंबशन के लिए किया जाता है। तो ये पूरा आर्टिकल हमने इस टैंक के बारे में देखा और इसके सिग्निफिकेंस को भी समझने का प्रयास किया। हमारा अगला article C M S zero one satellite के बारे में है। कॉन्टेक्स्ट ये है कि इसरो ने अभी हाल ही में एक कम्युनिकेशन सैटेलाइट को लॉन्च किया है पी एस एल वी से, पोलर सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल से। सी एम एस देखिए, सी एम एस का फुल फॉर्म ही है कम्युनिकेशन सैटेलाइट। अभी हाल फिलहाल में नाम चेंज किया गया, जो अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट है उनको कोडवर्ड दिया गया है EOS, अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट, और जो कम्युनिकेशन सैटेलाइट हैं उनको लिए, उनके लिए जो कोडवर्ड तैयार किया गया है दैट इज EMS। जब कोडवर्ड, अभी देखिए एक आर्टिकल हमने डिस्कस किया था, जो अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट का पहला सैटेलाइट था उसको EOS zero one नाम दिया गया था, और नाम बदले जाने के बाद ये पहला कम्युनिकेशन सैटेलाइट लॉन्च किया गया है, तो इसका नाम इसीलिए ये CMS, यहाँ EMS नहीं है CMS है, CMS zero one रख दिया गया क्योंकि ये पहला है। जब नाम बदला गया उसके बाद, वैसे तो ये फोर्टी सेकेंड कम्युनिकेशन सैटेलाइट है। ये एक्सटेंडेड सी बैंड फ्रिक्वेंसी के स्पेक्ट्रम में सर्विसेज प्रोवाइड करवाएगा। अगर हम एक्सटेंडेड सी बैंड की बात करें तो देखिए जो वेव्स होती हैं उनको उनके वेवलेंथ के बेसिस पे कई पार्ट्स में कैटेगराइज किया जाता है। जो सबसे ज्यादा वेवलेंथ होती है वो रेडियो वेव्स की होती है। जैसे जैसे हम आगे बढ़ते हैं वेवलेंथ कम होती जाती है। उसके बाद माइक्रोवेव, इंफ्रारेड, विजिबल लाइट यहाँ पर आती है। तो जो माइक्रोवेव्स होती हैं वहीं पर आपको सी बैंड मिलता है। तो इसी फ्रिक्वेंसी में, इसी स्पेक्ट्रम में ये सर्विसेज प्रोवाइड करेगा। ये सर्विसेज जो इंडिया का मेन लैंड है, अंडमान एंड निकोबार आइलैंड है, लक्षद्वीप है, वहां तक फैली हुई होगी। सैटेलाइट की जो लाइफ है वो सात ईयर बताई जा रही है, मतलब ये सात साल तक फंक्शनल रहेगा। C M S zero one जो भेजा गया है वो जी सैट ट्वेल्व को रिप्लेस करेगा। आप सैटेलाइट कम्युनिकेशन के पहले से भी हैं लेकिन वो खराब हो जाती हैं कुछ समय के बाद। जो जी सैट ट्वेल्व है उसे दो हज़ार ग्यारह में लॉन्च किया गया था और इसकी लाइफ आठ साल की थी, तो अभी ये एक्सपायर कर गया है, तो इसे रिप्लेस करने की एक सैटेलाइट को भेजा जाना था, तो ये C M S zero one भेज दिया गया, जिसका वेट जो है वो फोर्टीन हंड्रेड एंड टेन के जी है। आर्टिकल GMRT के बारे में है, जिसका फुल फॉर्म है giant metre wave radio telescope. GMRT इसे अभी हाल ही में माइलस्टोन फैसिलिटी के रूप में सेलेक्ट किया गया है एक यूएस बेस्ड इंस्टीट्यूट के द्वारा, जिसका नाम आई ट्रिपल ई है। I triple E stands for Institute of Electrical and Electronics Engineers. ये एक रिसर्च इंस्टीट्यूट है जो दुनिया भर के वेरियस इंस्टीट्यूशंस को माइलस्टोन फैसिलिटी के तौर पर रिकॉग्नाइज करता है, सेलेक्ट करता है। उन्होंने पिछले 25 सालों में जो भी कंट्रीब्यूशन दिया है या उससे ज़्यादा समय में जो भी कंट्रीब्यूशन दिया है उसके बेसिस पर। माइलस्टोन का मतलब आप लोग समझते हैं, कुछ भी ऐसा जिसने एक लैंडमार्क डिसाइड किया हो, बहुत अच्छा कंट्रीब्यूशन दिया हो। GMRT के बारे में बात करें तो ये रेडियो टेलीस्कोप्स का एक एरे है। एरे का मतलब एक जाल है, एक पूरा सेटअप है जो NCRA ऑपरेट करता है। NCRA National Centre for Radio Astrophysics, ये Tata Institute of Fundamental Research का ही एक पार्ट है जो कि मुंबई में बेस्ड है। अब इस GMRT का ऑब्जेक्टिव क्या है? इसका ऑब्जेक्टिव ये है कि जो रेडियो एस्ट्रोफिजिकल प्रॉब्लम्स हैं यूनिवर्स की, उनको ये इन्वेस्टिगेट कर सकें, स्टडी कर सकें, जो भी हमारे सोलर सिस्टम में आसपास देखी जा रही हैं, या फिर जो ऑब्जर्वेबल यूनिवर्स है, मतलब यूनिवर्स का वो पार्ट जो हम देख पाते हैं वेरियस मीन्स के माध्यम से, उसको ये इन्वेस्टिगेट करते हैं, स्टडी करते हैं। एस्ट्रोफिजिकल का मतलब ये होता है कि स्टार्स या फिर जो अदर ऑब्जेक्ट्स हमारे स्पेस में हम डिटेक्ट कर पाते हैं, फिजिकल लॉज के बेसिस पर इवेल्युएशन करके हम उनको स्टडी करें, इसका मतलब होता है एस्ट्रोफिजिक्स या एस्ट्रोफिजिकल फेनोमेना। तो ये सारी बातें तो आपको समझ में आ गई कि एक्चुअली में ये है क्या। इसकी लोकेशन पुणे महाराष्ट्र में है। इसे बनाया गया था लेट प्रोफेसर गोविंद स्वरूप जी के द्वारा 1984 से लेकर 1996 के बीच में। देखिए, जिस समय इसे बनाया गया था ये दुनिया का सबसे बड़ा इंटरफेरोमेट्रिक एरे हुआ करता था, मतलब पूरा सिस्टम हुआ करता था। इंटरफेरोमेट्रिक का मतलब होता है कोई भी ऐसा फेनोमेना जो वेव्स की इंटरफेरेंस को स्टडी करता हो, वो लाइट वेव्स हो सकती हैं, रेडियो वेव्स हो सकती हैं या फिर साउंड वेव्स हो सकती हैं। उस समय जब इसे बनाया गया था तो दुनिया भर के जो एस्ट्रोनॉमर्स थे वो इसकी मदद से स्टडी किया करते थे। आज भी रेगुलरली इस टेलीस्कोप का इस्तेमाल किया जाता है डिफरेंट एस्ट्रोनॉमिकल ऑब्जेक्ट्स को स्टडी करने के लिए। I triple E की बात करें तो दुनिया का सबसे बड़ा टेक्निकल बॉडी है जो रिसर्च वगैरह को पब्लिश करता है वेरियस इंजीनियरिंग या कंप्यूटिंग के फील्ड में। ये वेरियस इंस्टीट्यूशंस को अवार्ड भी करता है कि उन्होंने कितना अच्छा काम किया है। माइलस्टोन के तौर पे उन्हें सेलेक्ट किया जाता है इंजीनियरिंग, साइंस या फिर कंप्यूटेशनल फैसिलिटी में जो भी उन्होंने कंट्रीब्यूशन किया है। कम से कम 25 सालों का उनका कंट्रीब्यूशन इवेल्युएट करके ही इस प्रकार का कोई भी टैग ग्रांट किया जाता है। हमारा अगला आर्टिकल ग्रेट कंजंक्शन के बारे में है। ईयर 2020 को आप कई सारे कारणों से याद रखने वाले हैं, तो चलिए एक और ऐड कर देते हैं, दैट इज ग्रेट कंजंक्शन. लगभग 400 सालों के बाद सैटर्न और जुपिटर, हमारे सोलर सिस्टम के दो बहुत ही बड़े ग्रह, ऐसे महसूस होंगे जैसे बिल्कुल आसपास आ गए हों, जैसा कि इमेज में दिखाई पड़ रहा है। ऐसा लगेगा जैसे ये ग्रह एक दूसरे का ही चक्कर लगाते हों, ऐसा महसूस होगा। ये एक एस्ट्रोनॉमिकल इवेंट है जिसे नाइट स्काई में देखा गया, इसे ही ग्रेट कंजंक्शन कहा गया। पॉपुलरली इसे क्रिसमस स्टार भी कहा जा रहा है। यहां पर कंजंक्शन का मतलब क्या है? कंजंक्शन जो है वो ऐसा नहीं कि केवल सैटर्न और जुपिटर के बीच में होता है, ये यही दो ग्रह ऐसा लगता है कि बिल्कुल आसपास आ गए हैं। ये लगभग कई सारे प्लैनेट्स के साथ होता है, एस्ट्रॉइड्स के साथ होता है। जब वो बिल्कुल नजदीक आ जाते हैं तो ऐसा लगता है कि दोनों बिल्कुल आसपास आ गए हैं। अब ऐसा नहीं है कि जुपिटर और सैटर्न एकदम नजदीक आ गए, बिल्कुल जैसे कि यहाँ इमेज में दिख रहा है, और टकरा भी सकते थे, ऐसा बिल्कुल नहीं है। दोनों अपने अपने ऑर्बिट में हैं और बहुत दूर हैं। जैसे इसका ऑर्बिट यहाँ पर है, इसका ऑर्बिट यहाँ पर है, ये यहाँ पर है, सैटर्न और यहां पर जुपिटर है। अब आप यहां से देख रहे हैं अर्थ पर से, तो आपको ऐसा लगेगा जैसे बिल्कुल एकदम नजदीक में है या बिल्कुल एक दूसरे के पीछे आ गए हैं, ऐसा फील होगा, ठीक है। तो ये ग्रेट कंजंक्शन ऐसा नहीं कि केवल सैटर्न और जुपिटर स्पेसिफिक है, कई सारी और बॉडीज में ये कंजंक्शन देखा जाता है। ये एक प्रकार का अपीयरेंस है जो हमें अर्थ से दिखता है, लेकिन ग्रेट वर्ड का जो इस्तेमाल है वो सैटर्न और जुपिटर के लिए ही किया जाता है because of their size, क्योंकि दो के दोनों ही प्लैनेट्स बहुत ज्यादा बड़े हैं। ग्रेट कंजंक्शन देखिए यूं तो हर 20 साल में देखने को मिलता है। इसका कारण यह है क्योंकि दो के दोनों ही ग्रह सैटर्न और जुपिटर सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाते हैं। 12 सालों में लगभग जो जुपिटर है वो सूर्य का एक चक्कर लगा लेता है। एग्जैक्टली इट्स 11.86 ईयर्स, ये जो अर्थ का ईयर है उसकी बात की जा रही है। सैटर्न को लगभग 30 इयर्स का समय लगता है, एग्जैक्टली 29.5 इयर्स का टाइम लगता है सूर्य का एक चक्कर लगाने में। तो लगभग 20 साल में एक ऐसा समय आता है जब ये ऑर्बिट में कुछ इस पोजीशन में होते हैं कि अर्थ से ऐसा लगता है कि बिल्कुल नजदीक में है, लेकिन इतनी एक्यूरेसी हमें नहीं लगती कि हाँ एक दूसरे के पीछे आ जाएं या जुड़कर एक हो जाएं। डिस्टेंस फिर भी हमें नजर में आ ही जाती है। लेकिन 400 साल बाद ऐसा हो रहा है कि ये बिल्कुल नजदीक में हमें महसूस होंगे। अब यहां पर देखिए जो डिस्टेंस है ना वो एक डिग्री से भी कम की दिखेगी हमें यहां से अपीयरेंस वाइज। इसके पहले 1600 में ये इवेंट हुआ था, वहां पर भी जो डिस्टेंस थी वो 13 डिग्री की दिखी थी, लेकिन इस बार तो ये डिस्टेंस हमें अपीयरेंस वाइज एक डिग्री से भी कम दिखेगी। जुपिटर फिफ्थ प्लेनेट है हमारे सोलर सिस्टम का और सबसे बड़ा प्लेनेट भी है। यहाँ पर हमें एक ग्रेट रेड स्पॉट दिखता है जो एक्चुअली में एक जाइंट स्टॉर्म है, धरती जितना बड़ा है। जो जुपिटर है एज we know वो 300 गुना से भी ज़्यादा बड़ा है अर्थ के कंपैरिजन में, और ये जो स्टॉर्म है वो सैकड़ों सालों से वहां पर एग्जिस्ट कर रहा है, इसलिए हमें ये रेड कलर का दिखता है। तो अगर ऐसी कोई इंफॉर्मेशन कभी आपके सामने आए कि ग्रेट रेड स्पॉट कहां पर एग्जिस्ट करता है, that is on Jupiter. Saturn sixth planet है जो सन के चारों ओर चक्कर लगाता है और सेकंड लार्जेस्ट प्लेनेट भी है। थाउजेंड्स ऑफ ब्यूटीफुल रिंगल्स, मतलब जो वलय छल्ले हैं वो हमें सैटर्न के चारों ओर दिखाई पड़ते हैं, जो कि इस प्लेनेट की एक स्पेसिफिकेशन है। आप इनकी स्थिति को सूर्य के कंपैरिजन में देख सकते हैं। क्लोजेस्ट मरकरी है, then Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus और नेपच्यून। हमारा जो अगला आर्टिकल है वो हैसाबूसा 2 के बारे में है। देखिए जो हैसाबूसा 1 है ये 2010 में वापस आ गया था। अब ये हैसाबूसा 1 और 2 है क्या? देखिए ये हैसाबूसा 1 और 2 जो है वो जापान के स्पेसक्राफ्ट हैं जो एस्ट्रॉइड के जो भी सैंपल्स हैं उनको धरती पर लाने के लिए काम कर रहे हैं। हैसाबूसा 1 2010 में वापस आ गया था, 2014 में हैसाबूसा 2 को भेजा गया था, जो 2018 में एस्ट्रॉइड रियुगु पे पहुंच गया और वहां पर उसने सैंपल कलेक्ट किए, वो वहां से रिटर्न आ रहा है। संभावना ये है कि 6 दिसंबर को वो ऑस्ट्रेलिया का जो सदर्न पार्ट है वहां पर अपने सैंपल्स के साथ उतर जाएगा। तो ये है जापान का एक स्पेसक्राफ्ट जो एस्ट्रॉइड रियुगु से सैंपल्स लेकर धरती पर वापस आ रहा है। तो हायाबुसा 2 ये देखिए एनालाइज करेगा जो एस्ट्रॉइड 1999 JU3 है, जिसे हम पॉपुलरली रियुगु भी बोलते हैं, ये इनके सैंपल्स को लेकर आ रहा है, जो उसका एक मस्कट लैंडर है। ये मस्कट का फुल फॉर्म है मोबाइल एस्ट्रॉइड सरफेस स्काउट। ये उनका एक लैंडर है जिसने इस सैंपल को कलेक्ट किया है। ये जो मिशन है उसकी मदद से हम सोलर सिस्टम के ओरिजिन के बारे में थोड़ी बहुत जानकारी इकट्ठा कर पाएंगे। हायाबुसा 2 को लॉन्च करने वाली जो एजेंसी है, चूंकि जापान की बात हो रही तो जापान की जो स्पेस एजेंसी है वही लॉन्च करेगी, that is JAXA, Japan aerospace exploration agency. 3 December 2014 को लॉन्च किया गया था, 27 जून 2018 को पहुंचा था। 14-18 याद रहे बहुत है। और यहां पर दिसंबर में जो डेट बताई गई है that is six of December, ये रिटर्न आ रहा है, ऐसी संभावना जताई गई है। कई तरीके के पेलोड्स इसके साथ जोड़े गए हैं, रिमोट सेंसिंग, सैंपलिंग, छोटे छोटे रोवर्स भी हैं। जहां से सैंपल कलेक्ट किया गया है उस जगह का एटमॉस्फेयर कैसा है, जियोलॉजिकल कॉन्टेक्ट कैसा है, Environment कैसा है, इस चीज़ की जानकारी हमें मिल जाएगी तो हम उस सैंपल को अच्छी तरीके से स्टडी कर पाएंगे। तो ये सारी जानकारी वहां से ये रोवर्स हमें दे देंगे। सिग्निफिकेंस ये है कि जो रियुगु एस्ट्रॉइड है ये सी टाइप का एस्ट्रॉइड है। सी टाइप के एस्ट्रॉइड क्लासिफिकेशन में ऐसे एस्ट्रॉइड्स होते हैं जिनके बारे में मान्यता ये है कि जब सोलर सिस्टम अपने अर्ली डेज में था तभी ये बन गए थे और तब से अभी तक है। ठीक है, अब यहाँ पर देखिए जो साइंटिस्ट हैं उनका ये भी मानना है कि जो सी टाइप के एस्ट्रॉइड हैं उनके पास ऑर्गेनिक मैटर्स भी होते हैं और ट्रैप्ड वाटर भी होता है। कई सारी थियरीज में तो ये भी कहा जाता है कि धरती पर लाइफ के लिए जो भी कंपोनेंट्स आज अवेलेबल हैं वो एक्चुअली में ऐसे एस्ट्रॉइड्स ही धरती पर लेकर आए थे, जिसके बाद यहाँ पर जो लाइफ है वो ओरिजिनेट होती है, ऐसी मान्यता है, थियरीज हैं। HL2M tokamak के बारे में है। देखिए, आपने बहुत सारी चीजें मेड इन चाइना देखी होंगी। हो सकता है आने वाले समय में आपको एक आर्टिफिशियल सन देखने को मिल जाए, that too made in China. अभी हाल ही में न्यूज ये आई है कि चाइना ने सक्सेसफुली एक आर्टिफिशियल सन को पावर्ड अप कर दिया है, मतलब उसे स्टार्ट कर दिया है। अब यहां पर आर्टिफिशियल सन को आप कुछ ऐसे इमेजिन मत करिएगा कि कोई सूरज होगा छोटा सा जो आसमान में चमकेगा। तो ये आर्टिफिशियल सन है क्या? एक्चुअली में ये एक निकनेम है एक रिएक्टर का।
चाइना ने अभी एक रिएक्टर को पावर अप किया है, स्टार्ट किया है, जिसे वो न्यू आर्टिफिशियल सन बोल रहे हैं। आर्टिफिशियल सन बोल क्यों रहे हैं? आर्टिफिशियल सन इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि ये न्यूक्लियर रिएक्टर बिल्कुल वैसे ही एनर्जी प्रोड्यूस करेगा जैसे सन प्रोड्यूस करता है। सन एनर्जी कैसे प्रोड्यूस करता है? सन एनर्जी को प्रोड्यूस करने के लिए न्यूक्लियर फ्यूजन का सहारा लेता है। फ्यूजन में दो जो न्यूक्लियस होते हैं वो आपस में फ्यूज होते हैं और फ्यूज होकर वो एक बड़ा न्यूक्लियस बनाते हैं जिसमें बहुत ही बड़ी मात्रा में एनर्जी रिलीज होती है। बिल्कुल इसी प्रक्रिया का इस्तेमाल इस H L two M tokamak nuclear reactor में किया जाएगा और ऐसा पहली बार होगा। इससे nuclear power research capability China की बहुत ज्यादा बढ़ जाएगी। अब देखिए, न्यूक्लियर पावर से एनर्जी बनाने के दो तरीके होते हैं। एक तो एक न्यूक्लियर को तोड़ दिया जाए दो हिस्सों में, इसे बोलते हैं न्यूक्लियर फिजन। और दूसरा होता है कि हम दो न्यूक्लियस को आपस में जोड़ दें, इसे कहा जाता है न्यूक्लियर फ्यूजन। न्यूक्लियर फ्यूजन की यह प्रक्रिया हमें सन में देखने को मिलती है और इसमें बहुत ही ज्यादा मात्रा में एनर्जी निकलती है। न्यूक्लियर फिजन का इस्तेमाल तो हम अभी तक न्यूक्लियर रिएक्टर्स में या न्यूक्लियर बॉम्ब्स बनाने में कर चुके हैं या कर रहे हैं, लेकिन न्यूक्लियर फिजन की फ्यूजन की, जहां पर हम दो एटॉम्स को फ्यूज करते हैं, उसके जो न्यूक्लियस है उनको फ्यूज करते हैं, ये अभी तक हम सक्सेसफुली नहीं कर पाए हैं। इसका रीजन ये है क्योंकि जब हम एटॉम्स को फ्यूज करते हैं तो बहुत ही ज्यादा मात्रा में एनर्जी रिलीज होती है। उस एनर्जी को हम कंट्रोल कैसे करेंगे? मतलब वो एनर्जी इतनी ज्यादा होती है कि उसे कंट्रोल करने के लिए हम जो भी इस्तेमाल करेंगे, चाहे वो लोहे का एक, उसकी एक दीवार हो या फिर कंक्रीट की एक दीवार, वो उसको गला देगा, मेल्ट कर देगा। इन that case उस एनर्जी को कंट्रोल कर पाना मुश्किल होगा। लेकिन इसके लिए कुछ ना कुछ सोल्यूशन तो निकाला जा सकता है और वही किया जा रहा है। इसके बारे में बात करते हैं। देखिए, ये चाइना का लार्जेस्ट और most advance nuclear fusion experimental research device है। एक प्रकार का रिएक्टर है जिसे वो आर्टिफिशियल सन बोल रहे हैं। ये कोई सूरज नहीं है जो आसमान में चमकता रहेगा, ऐसा कुछ नहीं है। ये एक रिएक्टर है जो एक पावरफुल क्लीन एनर्जी सोर्स को स्टार्ट कर सकता है, क्योंकि न्यूक्लियर फिजन में, जो हम न्यूक्लियर बॉम्ब्स में या रिएक्टर्स में इस्तेमाल करते हैं फिजन, उसमें बहुत ज्यादा न्यूक्लियर वेस्ट निकलता है, जबकि फ्यूजन में ऐसा नहीं होता। उसमें ज्यादा न्यूक्लियर वेस्ट नहीं निकलता, एनर्जी भी ज्यादा प्रोड्यूस होती है। इस मिशन का जो नाम है चाइना के, उसका नाम ईस्ट है, experimental advance super conducting tokamak. Location इसकी जो सिचुआन प्रोविंस है चाइना का, वहां पर है। अब देखिए, जब भी हम न्यूक्लियर फ्यूजन का इस्तेमाल करते हैं तो सबसे बड़ी समस्या तो ये होती है कि आखिर जो हीट रिलीज होगी उसे कंट्रोल कैसे करेंगे, कैसे रोकेंगे उसे, कौन सी ऐसी दीवार होगी, किस मेटल की, किस आइटम की जो उसे रोक पाएगी, कंट्रोल कर पाएगी। तो ऐसा कुछ अर्थ पे एग्जिस्ट नहीं करता जो इतने हाई टेम्परेचर को कंट्रोल कर सके।
तो इसके लिए सबसे पहले तो इस टेम्परेचर को जनरेट करने के लिए प्लाज्मा को गर्म किया जाता है बहुत ज्यादा। प्लाज्मा क्या होता है? देखिए, प्लाज्मा एक फोर्थ स्टेट ऑफ मैटर है। जैसे सॉलिड, लिक्विड और फ्यू गैस होता है, वैसे ही एक फोर्थ स्टेट होता है प्लाज्मा, जहां पर जो गैसेस होती हैं वो आयोनाइज्ड फॉर्म में होती हैं। तो सबसे पहले तो जो प्लाज्मा होता है, मतलब गैसेस आयोनाइज्ड फॉर्म में जिनमें इलेक्ट्रॉनिक चार्जेस होते हैं, उसे बहुत ज्यादा गर्म किया जाता है। और जब हम उसे गर्म करते हैं तो फिर ये फ्यूजन की प्रक्रिया स्टार्ट होती है और हीट जनरेट होती है। अब उस हीट को कंट्रोल करने के लिए किया यह जाता है कि ये दीवार है, इस दीवार में यहां पर हम फ्यूजन की प्रक्रिया कर रहे हैं, इसमें जो हीट निकल रही है वो यहां पर है। अगर ये इस दीवार को टच करेगी तो दीवार को गला देगी, लेकिन कुछ ऐसा हो कि ये हीट दीवार को टच ही ना करे, तो इस हीट को दीवार से अलग करने के लिए बहुत ही पावरफुल मैग्नेटिक फील्ड का इस्तेमाल किया जाता है। ये मैग्नेटिक फील्ड इस दीवार के भीतर ही इस एनर्जी को दीवार को छूने से रोकेगी, जिसकी वजह से इस हीट को यह मौका नहीं मिलेगा कि वो उस दीवार को गला सके, और इस तरीके से हम जो एनर्जी रिलीज होगी उसे कंट्रोल कर ले जाएंगे। चूंकि पूरी प्रक्रिया बिल्कुल वैसे ही है जैसे सन की होती है, इसलिए आर्टिफिशियल सन बोल रहे हैं। जो एनर्जी प्रोड्यूस होने वाली है उसकी संभावना है कि ये 1.150 मिलियन डिग्री सेल्सियस होगी, जो कि सन के कोर के टेम्परेचर का 10 टाइम्स ज्यादा है। सन के कोर का टेम्परेचर 15 मिलियन डिग्री सेल्सियस है और यहां पर 150 मिलियन डिग्री सेल्सियस की बात हो रही है। क्या आ, मतलब ऐसा कौन सा मेटल है, ऐसी कौन सी धातु है धरती पे जो इसे कंट्रोल कर सकती है? डेफिनेटली कुछ भी नहीं। तो ये मैग्नेटिक फील्ड ही इसे कंट्रोल कर सकता है, क्योंकि ये इसे बाहर आने ही नहीं देगा। अब यहां पर देखिए, न्यूक्लियर फ्यूजन की बात करें तो ये सन का सोर्स ऑफ एनर्जी है। यहाँ पे एटॉमिक न्यूक्लियाई आपस में मर्ज होकर एनर्जी क्रिएट करते हैं। अगर हम इसे इस्तेमाल कर पाएं, जैसे यही प्रक्रिया अगर हम इस्तेमाल करके धरती पर हीट जनरेट कर पाएं, तो हम बहुत ही clean source of energy gain कर लेंगे और हमारी बहुत सारी समस्याओं का समाधान हो जाएगा। यहां पर कोई ग्रीन हाउस गैसेस नहीं निकलती, एक्सीडेंट्स का खतरा भी बहुत कम होता है और जो वेस्ट होता है, एटॉमिक वेस्ट, वो भी बहुत कम निकलता है। तो इसमें काफी ज्यादा फायदे हैं। ठीक है, अगला आर्टिकल है वो लैब ग्रोन मीट के बारे में है, जिसे आप कल्चर्ड मीट भी बोलते हैं। न्यूज में क्यों रहा? न्यूज में इसलिए रहा बिकॉज अभी हाल ही में सिंगापुर की फूड एजेंसी ने ये अप्रूव कर दिया है कि लैब ग्रोन मीट प्रोडक्ट को बेचा जा सकता है। देखिए, इस पर इसके पहले भी कई बार आपने न्यूज पढ़ा होगा, हम सुनते भी रहते थे कि यहाँ कल्चर्ड मीट आने वाला है, लैब मीट आने वाला है, जिसका इस्तेमाल हम कंजम्पशन में कर सकते हैं, बिल्कुल वैसे ही जैसे स्लॉटर के बाद मीट का इस्तेमाल किया जाता है। लेकिन पहली बार ऐसा हुआ है कि इस मीट का इस्तेमाल बेचने के लिए, मतलब कमर्शियल पर्पज से अलाउ कर दिया गया है पूरी दुनिया में कहीं भी। तो for the first time Singapore ने किया है, इंपॉर्टेंट न्यूज है, पहली बार हुआ है।
इसके होने के कई सारे फायदे हैं, लेकिन उसके पहले ये है क्या? लैब ग्रोन मीट, मतलब हम जो मीट है वो लैब में बनाएंगे। इसे कल्चर्ड मीट भी कहा जा रहा है। ये मीट जो है वो इन विट्रो सेल कल्चर जो है एनिमल सेल्स का, उसके माध्यम से बनाया जाएगा। देखिए, जो इन विट्रो सेल कल्चर है ये एक मैकेनिज्म है, मेथड है, जिसमें हम एनिमल सेल्स को उठा के लैब में प्रोसेस करते हैं। यहाँ में, यहाँ पर एनिमल सेल्स के साथ साथ प्लांट जो सेल्स हैं उनका भी इस्तेमाल किया जाएगा और इनको मिक्स करके लैब में हम मीट बनाएंगे। ये जो मीट है ये बिल्कुल जो स्लॉटर्ड मीट होता है बिल्कुल वैसा ही होगा, कोई डिफरेंस नहीं होगा, ना तो स्मेल में, ना कलर में, ना टेस्ट में, बिल्कुल अलग नहीं होगा, सेम होगा। अंतर सिर्फ इतना होगा कि किसी जानवर को जान से मार के पैदा नहीं किया जाएगा, बल्कि लैब में बना लिया जाएगा। इसके कई सारे फायदे होंगे क्योंकि हम इसे लेबोरेटरी में बना रहे हैं। सबसे पहले जो सबसे बढ़िया सा फायदा है वो ये तो है कि हमें जानवरों को मारना नहीं पड़ेगा, स्लॉटर नहीं करना पड़ेगा, जो कि काफी ज्यादा इनह्यूमन हो जाता है। इससे जो लैंड यूज है वो 95% तक कम हो जाएगा, जो मीट इंडस्ट्री इस्तेमाल करती है, जैसे पोल्ट्री फार्म या फिर जो भी मवेशी हैं उनको पाला जाता है तो जमीन की आवश्यकता पड़ती है। इस पूरे प्रोसेस में मीट के प्रोडक्शन की या पूरी इंडस्ट्री के प्रोसेस में काफी ज्यादा एमिशन भी होता है। उस एमिशन को भी हम 74 टू 87% तक कम कर पाएंगे। न्यूट्रिएंट पोल्यूशन 94% तक कम होगा। इस पूरे प्रोसेस में कई तरीके का जो एक्सक्रेटा निकलता है वो वाटर फ्लो में चला जाता है, तो न्यूट्रल कई जब न्यूट्रिएंट बढ़ जाते हैं तो जो वाटर होता है वो पोल्यूटेड हो जाता है, जिसे आप यूट्रोफिकेशन भी बोलते हैं, जिसमें किसी भी तालाब वगैरह में खूब सारे प्लांट्स वगैरह उगाते हैं because of more nutrient, तो वो पानी पोल्यूटेड हो जाता है। देखिए, अगर हम इस मीट का इस्तेमाल कर रहे हैं तो कंटेमिनेशन का खतरा भी घट जाएगा, पैथोजेंस का, जैसे कि साल्मोनेला। ये देखिए एक प्रकार का बैक्टीरिया है जो कि फूड रिलेटेड इलनेस कॉज करता है। ई कोली जो बैक्टीरिया किसी भी एनिमल के इंटेस्टाइन में पाया जाता है वो भी अफेक्ट करता है। ये भी कम हो जाएगा क्योंकि हम तो लैब में बना रहे हैं। जो मीट प्रोसेस किया जाता है उसके लिए एंटीबायोटिक्स का इस्तेमाल किया जाता है, जिससे ह्यूमंस में एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस क्रिएट हो रहा है। जब हम मीट को लैब में बनाएंगे तो एंटीबायोटिक्स का भी इस्तेमाल नहीं करना पड़ेगा, तो इस प्रकार का रेजिस्टेंस का खतरा भी कम हो जाएगा। तो कल्चर्ड मीट के कई सारे फायदे हैं। अगर इसका कमर्शियल पर्पज से इस्तेमाल होने लगा, सिंगापुर में स्टार्ट हो गया है, हो सकता है आने वाले समय में इंडिया में भी इस मीट का जो इस्तेमाल है वो किया जाए। ठीक है, अब जो हमारा अगला आर्टिकल है वो लिडार के बारे में है। LIDAR stands for light detection and ranging. Context क्या है? इंडियन रेलवे ने अभी एक लेजर टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हुए ग्राउंड सर्वे कंडक्ट किया है दिल्ली वाराणसी पूरे रूट को, कि वहां पर क्या बुलेट ट्रेन का जो प्रोजेक्ट है वो वायबल रहेगा कि नहीं रहेगा, उसकी तैयारी के तौर पे ये पूरा ग्राउंड सर्वे किया गया। अब लिडार होता क्या है? देखिए, एक रिमोट सेंसिंग मेथड है जिसके यूज में या जिसके दौरान हम लाइट्स का इस्तेमाल करते हैं पल्सर लेजर के फॉर्म में, मतलब कंटिन्यूस लाइट नहीं स्प्रेड की जाती, बीम्स के फॉर्म में लाइट्स जाती हैं और उसके बेसिस पर अर्थ के जो भी स्ट्रक्चर्स हैं उनको मेजर करने का प्रयास किया जाता है। अब इसमें होता यह है कि जो लाइट्स हैं ये पल्सेस के फॉर्म में जो अदर डेटा उनके पास होता है, जैसे लोकेशन का डेटा ऑलरेडी है कि वो किस जगह को लोकेट कर रहे हैं, तो एयरबॉर्न सिस्टम के बेसिस पर एक थ्री डी इमेज फॉर्म करने की कोशिश की जाती है। यूजुअली हेलीकॉप्टर या जेट प्लेन्स का इस्तेमाल किया जाता है। लेजर बीम्स छोड़ी जाती हैं और फिर देखते हैं कि वहाँ की जो लोकेशन है वो कैसी है। ये बीम्स अर्थ से टकराती हैं, वापस लौट कर जाती हैं, जहां पर जो स्कैनर होता है वो एक थ्री डी इमेज क्रिएट कर लेता है। तो इस तरीके से जो लिडार टेक्नोलॉजी है ये वर्क करती है। इसमें देखिए लिडार इंस्ट्रूमेंट का इस्तेमाल किया जाता है जिसमें लेजर स्कैनर और एक जीपीएस रिसीवर होता है। लोकेशन का भी तो आइडिया रहना चाहिए ना कि किस जगह को लोकेट किया जा रहा है। लिडार का इस्तेमाल हाल फिलहाल में कई सारे फील्ड्स में किया जा रहा है। Agriculture, hydrology, water management system, geology से रिलेटेड जो भी एप्लीकेशन, आर्कियोलॉजी, हर जगह अब इसका इस्तेमाल हो रहा है। कुछ प्रॉब्लम्स हैं लिडार के साथ। अगर एटमॉस्फेयर क्लीन नहीं है तो ये जो पल्सेस हैं वो अच्छी तरीके से रीच नहीं करेंगे, रिटर्न नहीं आएंगी, तो इमेजिंग करना मुश्किल होता है। मतलब फॉग, रेन, स्नो अगर गिर रही है या डस्टी वेदर है, धूल या आंधी तूफान आ गया है, धूल भर गई है, ऐसी स्थिति में भी लिडार अच्छे से वर्क नहीं कर पाता है। जो हमारा अगला आर्टिकल है वो म्यूकर माइकोसिस फंगल इन्फेक्शन के बारे में है। अभी हाल ही में दिल्ली के जो डॉक्टर्स हैं उनके पास ऐसे कोविड नाइन्टीन पेशेंट्स आए जो कि म्यूकर माइकोसिस से इन्फेक्टेड थे। अब म्यूकर माइकोसिस एक्चुअली में ये एक फंगल इन्फेक्शन है जिसे ब्लैक फंगस भी कहा जाता है, कई बार इसे जाइगोमाइकोसिस भी कहा जाता है। ये एक रेयर फंगल इन्फेक्शन है, बहुत सामान्यतया ये देखने को नहीं मिलता। कुछ फफूंद होते हैं जिन्हें म्यूकर माइसेट्स कहा जाता है, वो इसे कॉज करते हैं। सिम्टम्स में देखिए कई बार जो बॉडी पार्ट्स होते हैं वो नमनेस फील करते हैं, सुन्न हो जाते हैं। एक तरफ का जो नाक का हिस्सा है वो ऑब्स्ट्रक्शन फील करता है, आईज में स्वेलिंग हो जाती है, पेन भी होता है और आंखों की रोशनी जाने का भी खतरा होता है। जो जॉज हैं मतलब जबड़े हैं वो धीमे धीमे इरोड होने लगते हैं। ट्रांसमिशन की बात करें तो अगर ये जो स्पोर्स होते हैं, जो फंगस है, वो हमारे शरीर में चला जाए इनहेलेशन के थ्रू, तो फिर ये हमारी बॉडी को इन्फेक्ट कर सकता है या किसी भी तरीके से बॉडी पार्ट में एंटर कर जाए। म्यूकर माइकोसिस जो है वो एक इंडिविजुअल से दूसरे इंडिविजुअल में या एनिमल में नहीं फैलता। ये एक्चुअली में ज़्यादातर ऐसे लोगों को प्रभावित करता है जिनका इम्यून सिस्टम वीक हो चुका हो किसी भी वजह से, किसी बीमारी की वजह से, या वो कोई ऐसी दवा ले रहे हो जिसकी वजह से उनका जो इम्यून सिस्टम है वो वीक है, तो ये फंगल इन्फेक्शन बहुत तेज़ी से अटैक करता है, लेकिन काफ़ी फैटल होता है। 50% केसेस में इंडिविजुअल की जान चली जाती है, मतलब 50% फैटेलिटी रेट इसका होता है। ट्रीटमेंट तो देखिए हो सकता है, अगर हम एंटी फंगल मेडिसिन वगैरह लेते हैं तो ट्रीट कर सकते हैं। कई बार जो इन्फेक्टेड टिश्यूज होते हैं उन्हें काट कर अलग करना पड़ता है in the form of surgery, इस बीमारी से बचाने के लिए। कोई वैक्सीन इसकी है नहीं, अवॉइड भी नहीं कर सकते ना, मतलब ये जो फंगल स्पोर्स हैं, जो उनके बीजाणु हैं, वो लगभग हवा में हर जगह होते हैं। ऐसा कुछ नहीं है बहुत नई चीज़ है, यूनिक चीज़ है, आसपास ये होते हैं।
लेकिन हमारी बॉडी वीक होती है तब अटैक करते हैं। कोविड नाइन्टीन के बाद पेशेंट्स की बॉडी काफ़ी वीक हो जा रही है, तो ये लोग भी मौका पाके अटैक कर दे रहे हैं। अगर पहले पता चल जाए, देखिए इसमें आंखों की रोशनी चली जाती है, तो अगर पहले जानकारी मिल जाए कि ये फंगल इन्फेक्शन हुआ है तो जो आंखों की रोशनी है उसे हम जाने से रोक सकते हैं। नोज और जॉ की जो बोन्स होती हैं वो वीक हो जाती हैं, खत्म होने लगती हैं, हम उसे भी इरोड होने से बचा सकते हैं क्लिनिकल इंटरवेंशन की मदद से। आर्टिकल प्लाज्मोडियम ओवाले के बारे में है। आर्टिकल पर आगे बढ़ेंगे, लेकिन उसके पहले लास्ट सेशन में जब हम बात कर रहे थे एनएचआरसी के कॉम्पोजिशन के बारे में, तो वहां पर मुझसे एक मिस्टेक हुई थी। मैंने आपसे ये कहा था कि एनएचआरसी के चेयरपर्सन बनने के लिए ज़रूरी है कि वो व्यक्ति सुप्रीम कोर्ट का चीफ जस्टिस रहा हो, जबकि 2019 के बाद क्वालिफिकेशन में बदलाव कर दिया गया है थ्रू एन अमेंडमेंट। अब सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस और जज दोनों ही एनएचआरसी के चेयरपर्सन के पद के लिए क्वालिफाइड हैं। तो अब आगे बढ़ते हैं अपने आर्टिकल के ऊपर, that is on Plasmodium ovale. Context क्या है? अभी केरला में एक सोल्जर जो अफ्रीकन कंट्री सूडान में एक साल तक सर्व करके आए, उनमें प्लाज्मोडियम ओवाले ट्रेट का एक मलेरिया पाया गया। Plasmodium ovale is a type of parasite जो इस मलेरिया को कॉज करता है। ये कॉमन टाइप ऑफ मलेरिया नहीं है, मतलब ये सामान्यतया नहीं पाया जाता, इसीलिए ये कॉज ऑफ कंसर्न बना। बट इतनी भी चिंता की बात नहीं है क्योंकि ये बहुत फेटल या खतरनाक नहीं है। जो कॉमन टाइप ऑफ मलेरिया होता है that is Plasmodium vivax. Malaria के बारे में बात करें तो जो फीमेल एनोफिलीज मॉस्किटोज होते हैं उनके काटने पर मलेरिया फैलता है अगर वो ऑलरेडी मलेरिया पैरासाइट से इन्फेक्टेड हैं तो। अब पांच तरीके के मलेरिया के पैरासाइट होते हैं और इसी वजह से मलेरिया के भी पांच टाइप हो जाते हैं। प्लाज्मोडियम फाल्सीपेरम, प्लाज्मोडियम विवेक्स, ये सबसे कॉमन है जो अक्सर पाया जाता है, प्लाज्मोडियम मलेरियाई, प्लाज्मोडियम ओवाले और प्लाज्मोडियम नोलेसी। आगे बढ़ते हैं। इसीलिए देखिए जब भी ये प्लाज्मोडियम ओवाले टाइप की हम बात कर रहे हैं, अगर कोई जो मच्छर है वो किसी पार्टिकुलर टाइप ऑफ पैरासाइट से इन्फेक्टेड है तो उससे जो मलेरिया कॉज होता है उसे वही नाम दे दिया जाता है। मलेरिया देखिए जो प्रिस्क्रिप्शन ड्रग्स हैं उनके माध्यम से ट्रीट किया जा सकता है। क्लोरोक्वीन का सामान्यतया इस्तेमाल किया जाता है। प्लाज्मोडियम ओवाले के बारे में बात करें तो ये बहुत सीवियर इलनेस कॉज नहीं करता एक्चुअली में, इसीलिए बहुत पैनिक होने की आवश्यकता नहीं है। सिम्टम वही सिमिलर ही है, 48 आवर्स में फीवर आ जाता है, हेडेक, नोजिया और बहुत रेयर केसेस में सीवियर इलनेस देखने को मिलती है। पी विवेक्स की तरह ही जो पी ओवाले है ये भी बिल्कुल वैसा ही होता है, इसीलिए ट्रीटमेंट करने के तरीके में भी मोर एंड लेस वही प्रोसीजर्स ऑप्ट किए जाते हैं। अब पी ओवाले को या प्लाज्मोडियम ओवाले को नाम ये इसलिए दिया गया है because 20% ऑफ जो पैरासाइटिक सेल्स होती हैं उनका शेप ओवल होता है, इसीलिए इन्हें ये ओवल नाम दे दिया गया है। ये ज़्यादा डेंजरस नहीं होते, मोरलेस वायरल इन्फेक्शन की तरह ही होते हैं। कॉमन नहीं है इसलिए न्यूज़ में है। मलेरिया के बर्डन की बात करें तो अभी कुछ समय पहले वर्ल्ड मलेरिया रिपोर्ट 2020 पब्लिश हुई, जिसमें ये कहा गया कि इंडिया में जो मलेरिया के केसेस 2000 में 20 मिलियन के आसपास हुआ करते थे, वो घट के 2019 में 5.6 मिलियन आ गए हैं। मतलब इंडिया लगातार प्रयास कर रहा है मलेरिया को कम करने का। हमारा अगला आर्टिकल प्रोजेक्ट लून के बारे में है। प्रोजेक्ट लून ने अभी एक नया रिकॉर्ड सेट किया अपनी लॉन्गेस्ट स्ट्रेटोस्फेरिक फ्लाइट में, जिसमें वो 312 दिनों तक स्ट्रेटोस्फीयर में टिका रहा। ये तो कॉन्टेक्स्ट है, मे बी क्लैरिटी ना आई हो। देखिए बेसिक के साथ समझते हैं, हर व्यक्ति को इंटरनेट की आवश्यकता पड़ती है, लेकिन ऐसा पॉसिबल नहीं होता कि जो इंटरनेट टावर्स होते हैं या मोबाइल टावर्स होते हैं उनकी मदद से हर जगह इंटरनेट दिया जा सके। कई सारे रिमोट एरियाज होते हैं, डेजर्ट का एरिया हो सकता है, फॉरेस्ट का एरिया हो सकता है या रूरल एरियाज हो सकते हैं, वहां पर इंटरनेट की कनेक्टिविटी हमेशा बेहतर नहीं हो पाती। तो गूगल ने एक इनिशिएटिव लिया था अपनी एक सब्सिडरी के माध्यम से, जहां पर उन्होंने ये बोला कि हम एटमॉस्फेयर का जो सेकंड लेयर है नीचे की ओर से स्ट्रेटोस्फीयर, वहां पर कुछ गुब्बारे भेज देते हैं। उन गुब्बारों में इंटरनेट कनेक्टिविटी देने वाले डिवाइसेस को हम अटैच कर देंगे और उनको पावर देने के लिए उसके ऊपर एक सोलर पैनल लगा दिया जाएगा। इन डिवाइसेस को ये गुब्बारा जिसमें हीलियम भर के स्ट्रेटोस्फीयर में भेजा जाएगा वो रिमोट एरियाज में भी इंटरनेट की कनेक्टिविटी देगा। ये देखिए एटमॉस्फेयर के लेयर्स हैं, ये है ट्रोपोस्फीयर जो सबसे नीचे का लेयर है, जो वेदर एक्टिविटीज हैं वो हमें लार्जली यहाँ देखने को मिलती हैं। ये है स्ट्रेटोस्फीयर जिसकी ऊंचाई 11 से 50 किलोमीटर तक होती है। यहीं पर इन जो बलून्स हैं उनको भेजा जा रहा है हीलियम में, हीलियम के साथ, ठीक है। अब देखिए इनिशियली जब इस प्रोजेक्ट को लॉन्च किया गया था तो ये गुब्बारे 100 दिनों तक स्ट्रेटोस्फीयर में रुक पाते थे, उसके बाद इन्हें वापस बुलाना पड़ता था क्योंकि गैस उसके बाद खत्म होने लगती है। लेकिन अभी ये एक न्यू रिकॉर्ड बना है जहां पर ये गुब्बारा बलून 312 दिनों तक स्ट्रेटोस्फीयर में टिका रहा। आगे देखिए ये हीलियम फिल्ड बलून्स होते हैं जो कि एरियल वायरलेस कनेक्टिविटी प्रोवाइड करवाते हैं। यहां पर ग्राउंड से जो इंटरनेट एंटीना होता है वो इनको कनेक्टिविटी देता है, उसके बाद ये एरियल कनेक्टिविटी जो वेरियस डिवाइसेस ग्राउंड पर होती हैं रिमोट एरियाज में उनको प्रोवाइड करवा देते हैं। ये जो प्रोजेक्ट है वो कई सारे देशों में और उनके टेक्नोलॉजी पार्टनर्स के साथ कोलैबोरेट करके रिमोट एरियाज में कनेक्टिविटी दे रहा है।
वो क्वांटम सुप्रीमेसी के बारे में है। अभी हाल ही में चाइना ने ये क्लेम किया है कि जो उन्होंने क्वांटम कंप्यूटर बनाया है वो जो गूगल का क्वांटम कंप्यूटर है, अभी तो देखिए प्रोटोटाइप ही बन रहे हैं, ऐसा कुछ फुल फ्लेज्ड बहुत हाई क्वालिटी का क्वांटम कंप्यूटर अभी बना नहीं है। जो प्रोटोटाइप तैयार किए गए हैं, जैसे अभी इसके पहले 2019 में न्यूज आई थी कि गूगल ने एक क्वांटम कंप्यूटर बनाया और उसका कंपटीशन करवाया सुपर कंप्यूटर के साथ, जहां पर उन्होंने ये बोला कि क्वांटम कंप्यूटर्स की जो स्पीड है, जो एबिलिटी है, वो बहुत ज्यादा है। जो कैलकुलेशंस क्वांटम कंप्यूटर को सॉल्व करने के लिए दिए गए और सुपर कंप्यूटर को भी दिए गए, सुपर कंप्यूटर उसे सॉल्व नहीं कर पाया, जबकि क्वांटम कंप्यूटर ने महज 200 सेकंड्स में उसे सॉल्व कर दिया। तो गूगल ने ये बोला कि अगर ये सुपर कंप्यूटर इसे सॉल्व करता भी तो उसे कम से कम 10,000 साल लगते सॉल्व करने में, जबकि क्वांटम कंप्यूटर ने महज 200 सेकंड्स में उन सभी कैलकुलेशंस को सॉल्व कर दिया। तो उन्होंने कहा कि हमारा जो सुपर क्वांटम कंप्यूटर है बहुत इफिशियंट है। अभी चाइना ये कह रहा है कि हमारे पास जो हमने क्वांटम कंप्यूटर का प्रोटोटाइप तैयार किया है वो गूगल के क्वांटम कंप्यूटर से 10 बिलियन टाइम्स ज्यादा तेज है। 10 billion times, you can understand. तो चाइनीज साइंटिस्ट अभी ये क्लेम कर रहे हैं कि उनका जो क्वांटम कंप्यूटर है वो ज्यादा तेजी से परफॉर्म कर सकता है। जो दुनिया जो अभी दुनिया का सबसे एडवांस सुपर कंप्यूटर है वो उससे 100 ट्रिलियन टाइम्स फास्टर है। देखिए, क्वांटम कंप्यूटिंग को ज्यादा सुप्रीम बताना, इसे कहा जाता है क्वांटम सुप्रीमेसी, जिसमें यह साबित करने का प्रयास किया जाता है कि जो मेन स्ट्रीम कंप्यूटर्स हैं, जो रेगुलर कंप्यूटर्स हम आप यूज करते हैं या सुपर कंप्यूटर्स जो बहुत भारी भरकम कैलकुलेशंस के लिए यूज होते हैं, उनकी तुलना में क्वांटम कंप्यूटर ज्यादा बढ़िया है, बेहतर है, इफिशियंट है। हम इसे साबित करने का प्रयास कर रहे हैं और इसे कहा जाता है क्वांटम सुप्रीमेसी। अब यहां पर जो रेगुलर कंप्यूटर्स होते हैं जो हमारे आसपास है, जिसे आप क्लासिकल कंप्यूटर कह लीजिए, कन्वेंशनल कंप्यूटर कह लीजिए, ये कंप्यूटर्स हमेशा बाइनरी सिस्टम में वर्क करते हैं, मतलब जीरो और वन के फॉर्म में ये चीजों को या इंफॉर्मेशन या डेटा को समझते हैं। तो इसी दो फॉर्मेट का इस्तेमाल किया जाता है, यहां पर बाइनरी सिस्टम का इस्तेमाल किया जाता है। जबकि क्वांटम कंप्यूटिंग में यह माना जाता है कि इनके बीच के भी कुछ इक्वेशंस हो सकते हैं जिनका इस्तेमाल कंप्यूटिंग में हो सकता है। मतलब चीजें इतनी आसान नहीं है कि आप जीरो या एक में चीजें कैलकुलेट कर लें। तो अभी चूंकि केवल यही मैकेनिज्म बाइनरी सिस्टम में इस्तेमाल करता है क्लासिकल कंप्यूटर, तो उनकी अपनी लिमिटेशंस हैं। वो एक लिमिट से ज्यादा स्पीड ग्रैब नहीं कर सकते, एक लिमिट ज्यादा कॉम्प्लेक्स कैलकुलेशंस हैंडल नहीं कर सकते। लेकिन अगर हम इनके बीच के सेट्स को भी इस्तेमाल कर पा रहे हैं कंप्यूटिंग में, तो डेफिनेटली हम ज्यादा कॉम्प्लेक्स इक्वेशंस को या इंफॉर्मेशंस को एक्सेस कर सकते हैं या उसे प्रोसेस कर सकते हैं, जैसा कि क्वांटम कंप्यूटिंग में हो रहा है।
अगर ऐसा हो पाता है, प्रैक्टिकली इसका बहुत मेन स्ट्रीम में इस्तेमाल हो पाता है, तो क्वांटम कंप्यूटर्स काफी ज्यादा सुप्रीम साबित हो जाएंगे। इसे ही क्वांटम सुप्रीमेसी कहा जाता है। इस प्रकार के कॉन्सेप्ट को प्रपोज किया गया था 2012 में जॉन प्रेस्किल के द्वारा, जो कि थ्योरेटिकल फिजिक्स के प्रोफेसर हैं कैलिफोर्निया इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी में। उन्होंने कहा कि क्वांटम कंप्यूटर्स जो चीजें कर सकते हैं वो क्लासिकल कंप्यूटर्स कभी नहीं कर पाएंगे।
हमारा अगला आर्टिकल है एक्वाफोनिक्स के बारे में। अब एक्वाफोनिक्स को बहुत सामान्य तरीके से समझना है, पहले खबर पे आते हैं। एक पायलट एक्वाफोनिक फैसिलिटी इंस्टॉल की गई है सी डेक में। सी डेक में इसको डेवलप किया गया है। अब सी डेक जो है वो कंप्यूटिंग के लिए काम आता है, आपने नाम सुना है centre for development of advanced computing. ये मोहाली में इसको इनॉग्रेट किया गया था। इसका सीधा फंडा इस डायग्राम से समझ लीजिए, आपको कुछ पढ़ने की ज़रूरत नहीं। यहाँ पर मछलियों को पाल रहे हैं, मछली पालन को एक्वाकल्चर कहते हैं। इसके साथ में हाइड्रोफोनिक्स क्या होता है? हाइड्रोफोनिक्स का अर्थ है पेड़ पौधों को आप सॉइल में ना उगा के पानी पे उगाते हैं, वाटर पे उगाते हैं, उसको हाइड्रोफोनिक्स कहते हैं। जब एक्वाकल्चर और हाइड्रोफोनिक्स को जोड़ दें तो एक्वाफोनिक्स हो जाता है। अर्थात इसका ये है कि यहाँ जो मछलियाँ हैं इनसे जो मिनरल्स मिलेंगे, इनसे जो इनका जो लेफ्ट ओवर्स होंगे, इनकी जो ड्रॉपिंग्स होंगी, वो प्लांट के लिए न्यूट्रिएंट का काम करेंगी। जो बैक्टीरियाज काम करेंगे वो प्लांट को न्यूट्रिएंट देंगे और इस तरीके से एक सिम्बायोटिक रिलेशन एस्टैब्लिश कर लिया जाएगा। और यही सिम्बायोटिक रिलेशन हेल्प करता है डेवलपमेंट में दोनों का। इसके फ़ायदे क्या हैं? तो सबसे पहला फ़ायदा है कि कम पानी का उपयोग करना पड़ेगा। ये बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाता है कि कम पानी में आप दोनों काम कर पा रहे हैं। एक और फ़ायदा ये भी है कि कोई भी टॉक्सिक रन ऑफ नहीं होता है, यहाँ पर टॉक्सिन्स कहीं पर भी इमिट नहीं हो रही हैं, इसीलिए जो रन ऑफ होने वाला जो पानी है पूरा आपको नॉन टॉक्सिक वाटर मिलने वाला है, जिसमें फिशेज और प्लांट्स दोनों रह रहे हैं। तो जो मिनरल्स की रिक्वायरमेंट है प्लांट्स की, वो फिशेज के द्वारा पूरी करी जा रही है और इस तरीके से एक सिम्बायोटिक रिलेशन एस्टैब्लिश करने का काम है एक्वाकल्चर और हाइड्रोफोनिक्स को ऐड करके एक्वाफोनिक्स बना दिया गया है।
तो आज के इस सेशन में बस इतना ही। Thank you very much.